नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का एक बार फिर से chanakya neeti के एक और वीडियो में। दोस्तों, chanakya neeti भारत की एक ऐसी राजनीतिक कला है, जब आचार्य chanakya जी ने मानव जाति को धर्म के बंधनों में जकड़ते देखा तो उन्होंने सोचा कि मानवता को आज धर्म के बारे में पूरा ज्ञान देना आवश्यक है। तो मित्रों, इस तरह से जन्म होता है chanakya neeti का। आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya neeti के अनुसार महिलाओं के कुछ अद्भुत रहस्यों से अवगत कराएंगे, जिनको जानकर आपको अचंभा होगा। तो आइए जानते हैं महिलाओं के उन खास रहस्यों के बारे में। दोस्तों, महिलाओं के अनेक गुप्त रहस्य होते हैं जिनको वो छिपा कर रखती हैं। इस वीडियो में महिलाओं के उन्हीं गुप्त रहस्यों के बारे में बात करेंगे। यह बात सही है कि महिलाओं को समझ पाना इतना आसान काम नहीं है, क्योंकि अधिकतर महिलाएं बोलती कुछ और हैं और करती कुछ और हैं। यदि पुरुष की बात करें तो पुरुष अधिकतर खुले विचारों वाले होते हैं। उनके मन में अधिकतर जो कुछ आता है वह आसानी से बता देते हैं। आपने सुना ही होगा कि महिलाओं के पेट में कोई बात नहीं पचती। आपने सही सुना है, लेकिन खुद के सीक्रेट में किसी को भी नहीं बताती हैं। दूसरों की बातों को ही पचाना उनके बस की बात नहीं होती, लेकिन वे खुद के गुप्त रहस्य को हमेशा गुप्त रहस्य ही बनाए रखने की हर संभव कोशिश करती हैं। किसी के पूछने पर भी आसानी से नहीं बताती हैं। तो मित्रों, आइए जान लेते हैं। लेकिन दोस्तों, हमारी आप लोगों से सबसे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए। और यदि आप रोजाना इसी प्रकार के नॉलेजेबल वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि आपको नॉलेजेबल वीडियोस का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। अब चलिए आपको बताते हैं उन रहस्यों के बारे में। दोस्तों, नंबर एक है, महिलाएं नहीं बताती अपनी शारीरिक जरूरत के बारे में। आपको बता दें कि महिलाएं भी पुरुषों के जैसे ही संबंध बनाने के लिए लालायित रहती हैं, लेकिन वे अपनी रुचि के बारे में किसी को नहीं बताती हैं। यहाँ तक कि वे अपने पति को भी इस बारे में नहीं बताती हैं। इसकी वजह है कि महिलाओं को लगता है कि वे इस बारे में बात करेंगी तो उनके फ्रेंड क्या सोचेंगे। अधिकतर महिलाएं इसी वजह से इच्छा को मन में दबाए रखती हैं। और मित्रों, नंबर दो है, आमतौर पर महिलाएं खुलकर गुप्त संबंधों पर बातें नहीं करती हैं।
आपने यह भी देखा होगा कि पुरुष चाहें वे एक दूसरे से अनजान हो, फिर भी आसानी से खुलकर बात कर लेते हैं, लेकिन महिलाएं ऐसी बातें दूसरी महिलाओं से खुलकर कभी नहीं करती। आप चाहें तो अपनी गर्लफ्रेंड से पूछ सकते हैं। अधिकतर महिलाएं अपनी एक या दो क्लोज फ्रेंड रखती हैं, उन्हीं को गुप्त बातें शेयर करती हैं। और मित्रों नंबर तीन है, हर कुंवारी लड़की अकेले में अपने राजकुमार के बारे में सोचती है। लड़कियां भी लड़कों की तरह ही सोचती हैं। कोई भी कुंवारी लड़की जब अकेली होती है तो वह अपने होने वाले पति के बारे में या अपने किसी बॉयफ्रेंड के बारे में सोचने लग जाती है। वह या तो दिन के अंदर हुई घटनाओं को याद करती है या वह आने वाले कल के बारे में सोच रही होती है कि उसे कैसा पति मिलना चाहिए और वह उसे कैसे प्यार करेगी, जैसी बातों पर वे सोचती रहती हैं। और मित्रों नंबर चार है, शारीरिक रूप से असंतुष्ट महिला के अवैध संबंध विकसित होने की संभावना बहुत अधिक होती है। यदि अवैध संबंधों के केस की बात करें तो अधिकतर महिलाएं जब शारीरिक रूप से अपने साथी से खुश नहीं होती तो अवैध संबंध का रिश्ता पनप जाता है। अधिकतर कारणों में से अवैध संबंध का यह सबसे बड़ा कारण है। महिलाओं के लिए उनकी शारीरिक जरूरत का पूरा नहीं होना उसे पागल बना सकता है। ऐसी स्थिति में वह सही गलत के बारे में कुछ भी नहीं सोचती। तो मित्रों, हमारा आज का ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोस बस यहीं तक था।